काफ़ी लोगों को बैगन बिल्कुल भी पसंद नहीं होते हैं और यहाँ पे मैं बना रही हूँ मूंगफली वाले सफ़ेद बैगन। काफ़ी टेस्टी लगते हैं, आप डेफिनेटली एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको भी पसंद आएंगे। और ये सूखी सब्जी की तरह बनती है, मसालेदार चटपटी सी। तो इसके लिए आपको क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए होते हैं वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। मेनली यहाँ पे मूंगफली रोस्ट करी हुई पहले से आप कर लीजिए और ढेर सारा लहसुन, ये दो इंग्रेडिएंट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं ये रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहले जो इंग्रेडिएंट्स है वो है बैंगन सफ़ेद वाले, उसे अच्छे से धो के पौछ लीजिए। यहाँ पे लाल मिर्च मैंने ली है सूखी, ढेर सारा लहसुन और हरा धनिया। आप धनिया हमेशा हरा लीजिए, सूखा धनिया बिल्कुल भी मत लीजिए इस रेसिपी में। एक चम्मच मैंने लिया है यहाँ पे जीरा, आधा चम्मच यहाँ हींग है और भुनी हुई मूंगफली। इसे आप पहले से भून के रख लीजिए, उससे ये बैगन जल्दी बन जाते हैं। सारे इंग्रेडिएंट्स आप इकट्ठा कर लीजिए। उसके बाद गैस पे तवा रख देंगे, उसमें एक चम्मच ऑयल डालेंगे। आप चाहें तो इसे कम भी कर सकते हैं ऑयल को। उसके बाद इसमें हमने भुना हुआ जीरा यूज़ करना हुआ है और भुना हुआ जीरे को ज़्यादा गोल्डन मत कीजिए, उसी समय आप उसमें डाल दीजिए लहसुन। और इस सब सामान को हमें अच्छे से भूनना है। तो इसमें डाल दी है मैंने लाल मिर्च, उसके बाद सूखी, और ये सब डालने के बाद आप इसमें डाल दीजिए रोस्ट करी हुई मूंगफली, जो कि मैंने पहले से भून ली थी तवे पे। उसके बाद इन सबको अच्छे से मिला लीजिए और इसको आप मिलाने के बाद जब ये भुन जाएंगे ऑयल में, उसके बाद इसे आप तुरंत एक थाली पे निकाल दीजिए, नहीं तो ये गर्म होते रहेंगे और जल जाएगी मूंगफली। उसके बाद हमें इसमें धनिया डाल देना है और धनिया को भी हल्का सा इसे इसमें मसाले को भूनना है इसमें और तुरंत ही निकाल देना है। मूंगफली को ज़्यादा नहीं भूनना है हमें, बस इस टाइप से दो तीन मिनट में ही ये रोस्ट हो जाएगी। उसके बाद आप थाली में निकाल दीजिए और इसे दरदरा पीसना है। अब बैगन को किस टाइप से काटना है, तो आप एक तो लॉन्ग प्रोसेस है जिसमें आप इसकी कैप हटा दीजिए बैगन की और उसके बाद इसका चार हिस्सा कर दीजिए और अंदर से चेक कर लीजिए कोई ख़राब तो नहीं है बैगन। और एक शॉर्ट ट्रिक है जिसमें आप बैगन का पूरा कवर निकाल दीजिए और इसके चार हिस्से कर दीजिए, उससे भी बैगन जल्दी बन जाते हैं। अब सबसे पहले एक भगोने में ऑयल डालें। ऑयल को आप कम भी कर सकते हैं, तो यहाँ पे मैंने रिफाइन ऑयल यूज़ किया है। उसके बाद यहाँ पे लहसुन डाल दीजिए। देखिए यहाँ पे सेकंड टाइम यहाँ पे हम लहसुन यूज़ कर रहे हैं, तो ये भी थोड़ा सा ज़्यादा लहसुन डलता है। उसके बाद आपको इसमें डालने होंगे बैगन, तो यहाँ मैंने उसकी डंडी भी हटा दी थी और तुरंत डाल दीजिए। और बैगन बहुत पहले काटिए मत, नहीं तो काले हो जाते हैं जैसे मेरे हो गए हैं। यहाँ पे मैंने दो मिनट पहले काटे थे।
तो उसी बीच ये बैंगन थोड़े से काले से हो गए। आपको ये प्रोसेस बहुत ही जल्दी करना पड़ता है। इसे आप रख दीजिए धीमी आंच पे ढक्कन लगा के। और यहाँ पे जो मूंगफली भुन गई थी उसको हम प्लेट में निकाल के दरदरा पीस लिया है। उसके बाद इसमें आप नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार, जैसा भी आपको पसंद है, और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ये हमेशा मसाला आप दरदरा पीसेंगे, जैसे मिक्सर में बंद चालू करके पाँच छः मिनट में ही बैंगन पक जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो हमने मसाला तैयार किया था मूंगफली का, उसे आप डाल देंगे और इसमें मिक्स कर देंगे। तो सारे मसाले को आप इस टाइप से डाल दीजिए और बहुत ही हल्के हाथों से हमें मिक्स करना होगा ये बैंगन में। तो इस टाइप से आप डालने के बाद इसे दो तीन मिनट के लिए रख दीजिए। इससे ये मसाला जो है बैंगन में अच्छे से मिक्स हो जाएगा और बहुत हल्के हाथों से इसे चलाइएगा। और जब ये और गैस ऑफ कर दीजिए दो मिनट बाद ही, क्योंकि ये अच्छे से मिक्स होने के बाद पक जाते हैं। तो सब्ज़ी तैयार है, उसे सर्व करें। और अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।